नमस्कार, नेक्स्ट नाइन नियूस देख रही है आप और मैं हूँ आपके साथ प्रज्या सिंग्ग, इस वक्त की बेहद ही बड़ी खबर सामने आ रही है कॉंग्रेस पार्टी की पोर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी और वरिष्ट नेतार रहूल गांधी को लेकर बता दे कि अभी अभी रहूल गांधी और सोनिया गांधी एक बड़ी हाथ से का शिकार हो गए मिले जौनकारे के मुताबिक सोनिया गांधी और रहूल गांधी की फ्लाइट भोपाल के राजा भोज एयरपोट पर इमरजेंसी लेंड कराए गए मिली जानकारे के मुताबिक विमान में तकनीकी खराबी होने की चलते अब को वता दे के एरपोर्ट पर राहूल गांधी और सोनिया गांधी की फ्लाइट की इमरजेंसिंग लेंडिंग हुई राहूल सोनिया इस फ्लाइट से बैंगलोरू से दिल लिजा रही थी राहूल गांधी के निजी स्टाफ ने इस बात की खुद पुष्टी की है मध्यप्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष और संगठन प्रभारी राजीव सिंग ने बताया विधायक आरिफ मसूद पीसी शर्मा एयरपोर्ट पर पहुच गए हैं राहूल गांधी और फ्लाइट से दिल्ली जाने के लिए निखल चुके हैं सूचना मिलते ही भोपाल के और भी कॉंग्रेस नेता एयरपोर्ट पहुच रहे हैं लगातार आपको बता दे कि जैसे ही ये जानकारे सामने आई कॉंग्रेस सपार्टे की बीच हरकंप मच गया दरसल आपको बता दे कि राहुल गांधी और सूनिया गांधी आज विपक्ष की महागट बंधन की बैठक में शामिल होने के लिए बैंगलारू गए थे जहां पर महागट बंधन ने अपने नए नाम की खोशना की बता दे कि साल दोहजार चौबीस के चुनाव के लिए बैंगलारू में कि बैठक में यूपिये का नाम बदल कर इंडिया रख दिया गया है इस बीच आज एंडिये की बड़ी बैठक होई जहां एक और लगातार विपक्षी दल साल दोहजार चौबीस की चुनाव के लिए तैयारिया करते हुई नजर आ रहे हैं तो ऐसे में कॉंग्रेस अंत्रिम अध्यक्ष सोनिया गांधी और पौर्व राष्ट्र अध्यक्ष राहुल गांधी के साथ हुए इस बड़े हाथ से कुले कर कॉंग्रेस पार्टी और राहुल सोनिया के समर्थकों के बीच हरकम पमच गया हाला कि आपको बता दे कि कोई भी बड़ी दुरगजना होती इससे पहले ही समय रहते फ्लाइट की इमर्जेंसिंग लेंडिंग करा दी गई आपको बता दें कि राहूल गांधी और सोनिया गांधी इस वक्त पूरी तरह से ठीक है और अब वो दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं लगतार उनके समर्थक सोशल मीडिया पर उनसे जुड़ा पलपल का अपडेट जानने की कोश्च कर रहे हैं बता दें कि खुद कॉंग्रेस पार्टी ने इस बात की पुष्टी की है कि राहूल गांधी और सोनिया गांधी फिलहाल पूरी तरह से ठीक हैं और वो दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं दरसल आपको बता सेम मामले में सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई भी होनी हैं ऐसे में उनसे जुड़ी इस बड़ी खबर ने राजनेतिक घलियारों में हलका बमचाने का काम कर दिया हैं नेक्स्ट नाइन नियोस के ओर से ये खास रपॉर्ट